नमस्कार, मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं Bihar Inshots. दिल्ली में कार्यकारिणी बैठक में शामिल हुए जीतन राम मांझी ने आज बहुत कुछ ऐसा कह दिया है। आपको पता है कि जीतन राम मांझी ऐसे नेता है जो अपने बयान से लगातार सुर्खियों में बने रहते हैं। आज उन्होंने एक बार फिर से आरक्षण के मुद्दे पर बहुत कुछ सुझाव दिए हैं और यहाँ तक कि आरक्षण खत्म करने की भी बात कही है। लेकिन इसको लेकर वो क्या कुछ सुझाव दे रहे हैं और आप आरक्षण को लेकर क्या तमाम बातें वो कह रहे हैं, पहले आप वो सुनिए।
देखिए, इस माने में चूँकि हम आरक्षित वर्ग के हैं, हम कितनों कार्यकुशल होते हैं, चाहे राजनीति में हो चाहे नौकरी में हो, हमको कहा जाता है कि आखिर आप आरक्षण कोटा के ही ना हैं। आरक्षित कोटे को लोग दोयम दर्जे का दे देते हैं तक। इस कलंक को दूर करने के लिए ही बाबा अम्बेडकर ने कहा था कि दस वर्ष तक आरक्षण दीजिए, नहीं हुआ तो फिर दस वर्ष एक्सटेंड कीजिए, फिर दस वर्ष एक्सटेंड कीजिए। लेकिन आज करीब करीब छः सात बार एक्सटेंशन हुआ है। आखिर कितना बार एक्सटेंशन चलते रहेगा? और एक्सटेंशन देने की बात के साथ साथ उन्होंने कहा था कि हम पीछे कितना काम किया है आरक्षण पर दस वर्ष में, उसको भी आपको रिव्यू करना चाहिए, तो वो भी रिव्यू नहीं हो रहा है। तो वैसी परिस्थिति में उन्होंने जो कहा था कि कॉमन स्कूलिंग सिस्टम यदि किया जाता है तो कॉमन स्कूलिंग सिस्टम में सबके बच्चे, राष्ट्रपति का बेटा, भंगी का संतान, सबको एक तरह की शिक्षा होगी, एक वातावरण में होगी, एक खान पान होगा, एक ड्रेस होगा। तो वैसे परिस्थिति पर न कोई नीच कहलाएगा, कोई नीच नहीं कहलाएगा, अपना by virtue of their merit वो अपना काम करेंगे। तो वैसे परिस्थिति में फिर आरक्षण की कोई ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन वो लागू होने के पहले अगर आरक्षण मिटा देने की बात होगी तो वो गलत होगा, वो नहीं होगा। जब तक कॉमन स्कूलिंग सिस्टम नहीं हो और कॉमन स्कूलिंग सिस्टम हो जाए उसके दस साल के बाद फिर इसको हटाया जा सकता है। हम इसके पक्ष में हैं, इसलिए कि उससे आज जहाँ कहीं भी आप जाते हैं, हम हो गए, हम भी नौकर पेशा में थे, हमको भी कहा जाता था कि आखिर आप लोग रिजर्वे कोटा में ना हैं। तो इसीलिए हम चाहते हैं कि वैसा ना हो और पढ़ाई लिखाई का मौका सबको मिले। हम उदाहरण भी अपना देते हैं कि भाई हम एक गरीब घर के थे, किसी तरह से पढ़ लिए तो आज हम यहाँ, तो सबको ऐसा हो सकता है। दूसरे देशों में भी इसी प्रकार की बात है।
तो आपने सुना कि किस तरीके से जीतन राम मांझी का कहना है कि आरक्षण को एक कलंक के रूप में कई लोग देखते हैं और उन्हें भी ये चीज़ झेलनी पड़ी है। जब वो काम करते थे तो उन्हें भी सुनना पड़ता था कि आप तो आरक्षित सीट से आए हैं। इसको लेकर उनका कहना है कि सबको समान अवसर मिलने चाहिए पढ़ाई करने का। खासकर जो उनका मुद्दा था वो पढ़ाई को लेकर था कि पढ़ाई करने के लिए, स्कूल के लिए सब लोगों को समान अवसर दिए जाए। साथ ही उन्होंने कहा कि आज नहीं दस साल बाद भी आरक्षण को इस तरीके से खत्म किया जा सकता है जिससे कि सब लोगों को समान अवसर मिल सके।
और भी उन्होंने बहुत कुछ कहा आरक्षण को मुद्दे को लेकर, जो आपने सुना। लेकिन अब देखना यह है कि जो लोग आरक्षण के पूरे तरीके से पक्षधर है उनका इस पूरे मसले पर क्या जवाब होता है और वो जीतन राम मांझी को क्या सलाह देते हैं, ये देखना अभी बाकी है। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।